आज के अखबार में खबर आई है कि नोएडा में कॉल सेंटर बना के 500 करोड़ रुपए ठग लिया। ये ठगी आज पहली बार नहीं हुई है, आए दिन होती रहती है। हर महीने एक दो खबर ऐसी आती है कि कॉल सेंटर बना के साइबर फ्रॉड किया, ठगी कर लिया। तो घूसखोरी, जमाखोरी, मिलावटखोरी, कालाबाजारी की खबरें रोज आती हैं। नशा तस्करी, मानव तस्कर, तस्करी की खबरें रोज आती हैं। किडनैपिंग की खबर खूब आती है। चेन स्नेचिंग की, मोबाइल स्नेचिंग की खबर तो आम बात हो गई है। इसी तरीके से खनन की, अवैध खनन की खबर आती रहती है, लैंड माफियाओं की खबर आती है, खनन माफियाओं की खबर आती रहती है, सारी खबरें आती है। लेकिन न भ्रष्टाचार कम हो रहा है, न साइबर फ्रॉड कम हो रहा है, न अपराध कम हो रहा है, न माफिया राज कम हो रहा है, कुछ भी कम नहीं हो रहा है। जानते हैं क्यों? क्योंकि कानून हमने नहीं बदला। वैज्ञानिकों ने वर्ल्ड क्लास चंद्रयान बना दिया, लेकिन हमारे कानून निर्माताओं ने वर्ल्ड क्लास कानून नहीं बनाया। यह 1860 का इंडियन पिनल कोड है, मैकाले ने बनाया था। इसको खत्म करने में और इसकी जगह इन अमेरिका का फेडरल पिनल कोड लागू करने में कोई लागत नहीं आएगी। अंतर है अमेरिका के फेडरल पिनल कोड में, क्या अंतर है कि इसी एक ही किताब में, ये मेरे सामने आपको जो दिख रही होगी ना, एक ये फेडरल पिनल कोड जो दिख रही है, इसमें 123 चैप्टर है। 123 चैप्टर का मतलब 123 अपराध इसमें हैं डिफाइन। हर अपराध पे एक चैप्टर है। घूसखोरी, जमाखोरी, मिलावटखोरी, कालाबाजारी, नशा तस्करी, मानव तस्करी, सोना तस्करी, चंदन तस्करी, धर्मांतरण, घुसपैठ, सारी तरीके से साइबर फ्रॉड सब इसी में शामिल है। लैंड लैंड ग्रैबिंग भी इसी में है। तो अगर आपने कोई अपराध किया, वहाँ का जो पुलिस में जो थानेदार होता है या इंस्पेक्टर होता है, एक किताब खोलता है, इसमें चैप्टर में देख लेता है कि आपने क्या क्या क्राइम किया है, फटाफट वो एफआईआर लिख देता है। भारत में वही एफआईआर लिखने के लिए जो हमारा हवलदार है, जो सिंपल 10वीं या 12वीं पास होता है, उसको कम से कम 10 कानून अलग अलग पढ़ना होता है। इंडियन पिनल कोड में ना घूसखोरी है, ना जमाखोरी है, ना मिलावटखोरी है, ना कालाबाजारी है। इस कानून को बदला गया है, उसकी जगह एक नया ड्राफ्ट आ रहा है जिसको भारतीय न्याय संहिता कहते हैं। मैंने इसको पढ़ा, ये एक तरीके से नई बोतल में पुरानी शराब है। इसमें केवल इतना अंतर किया है कि जो 1860 में मैकाले ने इंडियन पिनल कोड बनाया था, इसमें और इसमें अंतर है कि जो इसमें पैर केवल जो धाराएं उनको बदल दी गई हैं, धाराएं आगे पीछे कर दी गई हैं, चैप्टर को आगे पीछे कर दिए गए हैं, न कोई सजा बढ़ाई गई है, न कोई सजा कम की गई है, सारी वही सजा है जो पहले चल रही थी वही चल रही है। इसलिए मैं कहता हूँ ये तो पूरा नए बोतल में पुरानी शराब है। तो इस नई भारतीय दंड संहिता के बाद भी न भ्रष्टाचार कम होगा, न कालाधन कम होगा, न हवाला कम होगा, न साइबर फ्रॉड कम होगा, कुछ भी नहीं कम होगा। भ्रष्टाचार को खत्म करना है तो सबसे पहले हमें one nation one tax code लागू करना पड़ेगा। भ्रष्टाचार को खत्म करना है तो सबसे पहले हमें एक व्यक्ति एक बैंक अकाउंट सिस्टम लागू करना पड़ेगा। ये जो मल्टीपल अकाउंट खोले जाते हैं एक व्यक्ति के, उससे बहुत समस्याएं होती हैं। अब चूंकि पूरा देश बैंकिंग सिस्टम इंटरनेट से जुड़ चुका है, आप किसी भी बैंक में आपका खाता हो, आप किसी दूसरे एटीएम से पैसा निकाल सकते हैं। इसलिए अगर करप्शन को ख़त्म करना है तो सबसे पहले हमें एक व्यक्ति एक बैंक खाता, दूसरा कोई खाता नहीं होगा। जैसे एक व्यक्ति के पास एक पासपोर्ट होता है, एक आधार होता है, एक पैन कार्ड होता है, एक ड्राइविंग लाइसेंस होता है, वैसे ही एक व्यक्ति के पास एक ही बैंक खाता होना चाहिए, दूसरा नहीं होना चाहिए। ये जो मल्टीपल खाते खोले जाते हैं, साइबर फ्रॉड और बाकी फ्रॉड, काला धन, बेनामी संपत्ति वहीं से यूज की जाती है। दूसरा, ये बेसिक सिद्धांत है, जितनी बड़ी नोट होती है उतना ज़्यादा भ्रष्टाचार होता है, जितनी बड़ी नोट होती है उतना ज़्यादा हवाला होता है, जितनी बड़ी नोट होती है उतना ज़्यादा काला धन होता है, जितनी बड़ी नोट होती है उतना ज़्यादा घूसखोरी, कमीशनखोरी, दलाली होती है। कैश कम हो जाए सारी समस्याएं कम हो जाएंगी। भारत में 100 रुपए से बड़े नोट की जरूरत ही नहीं है। 80% लोग पर डे 100 रुपए से कम खर्च करते हैं। जो 100 रुपए से ज़्यादा खर्च करते हैं उनके पास एटीएम, पेटीएम, भीम, UPI, debit card, credit card है, तो फिर 100 रुपए से बड़े नोट की जरूरत ही नहीं, इसको बंद कर देना चाहिए। 100 रुपए से बड़ी नोट बंद करते ही 25% भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। भारत में 130 करोड़ आधार बन चुका है, हर परिवार के पास आधार है। प्रॉपर्टी को आधार से लिंक करते ही 25% भ्रष्टाचार और कम हो जाएगा। भारत में इस समय 225 करोड़ खाते हैं, इसका मतलब 225 करोड़ एटीएम भी इशू हो चुका है। 30 करोड़ परिवार हैं, दो सौ तीस करोड़, दो सौ, सवा दो सौ करोड़ खाते हैं, यानी हर परिवार में 3 4 5 खाते खुल चुके हैं। हर, हर, हर पूरा भारत का हर परिवार बैंक से जुड़ चुका है। ऐसे में अगर कैश लेन देन की लिमिट तय कर दिया जाए, मान लीजिए 5000 रुपये कर दिया जाए कि 5000 रुपये तक क्या आप कैश लेन देन कर सकते हैं, उससे महंगा सामान है, चाहे वो एयर का टिकट हो या फर्स्ट क्लास एसी का टिकट हो या जो भी सामान हो जिसकी, जिसकी एमआरपी 5000 रुपये से ज़्यादा है, उसको आप कैश में खरीद नहीं पाएंगे। ये करते ही 25% भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। वन नेशन वन टैक्स लागू कर दिया जाए, इनकम पे सारे टैक्स खत्म, टैक्स लगेगा केवल खर्च करने पे, यानी कमाने पे कोई टैक्स नहीं, खर्च करने पे टैक्स लगेगा। इनकम टैक्स खत्म, जीएसटी खत्म, वैट खत्म, टीडीएस खत्म, सारे खत्म, केवल बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स लगा दिया जाए, वो भी मात्र 1%, केवल 1% लगाना पड़ेगा। व्यापारी भी खुश, मध्यम वर्ग भी खुश, उच्च वर्ग भी खुश, सब खुश, सब खुश। टैक्स का कोई झंझट नहीं, कहीं इनकम टैक्स फाइल ही नहीं करना, किसी को जीएसटी का कोई कागज जमा ही नहीं करना, न टीडीएस जमा करना, न वैट जमा करना, सारे टैक्स से छुटकारा हो गया। केवल आप खर्च करते जाइए, एटीएम, पेटीएम, भीम, भीम या यूपीआई के जरिए 1% एक्स्ट्रा देते जाइए। खर्च करने वाले के लिए भी आसान, सरकार के लिए भी आसान। सरकार को न इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की जरूरत पड़ेगी, न जीएसटी डिपार्टमेंट की जरूरत पड़ेगी, न, और जब ये डिपार्टमेंट नहीं होंगे तो फ्रॉड भी नहीं होंगे। बहुत आसानी से भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। इसी तरीके से 1861 का पुलिस एक्ट खत्म करना पड़ेगा। 1861 का पुलिस एक्ट के कारण भ्र-, पुलिस में जो पूरा भ्रष्टाचार है उसका मूल कारण है 1861 का पुलिस एक्ट, तो one nation one police act बनाना पड़ेगा। 1872 का एविडेंस एक्ट बहुत घटिया है और उसका नतीजा ये है कि आज तक किसी भी भ्रष्टाचारी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ। आज तक के जितने बड़े भ्रष्टाचारी थे उनका मुकदमा खत्म नहीं हुआ, उसके पहले खुद ही खत्म हो गए। सुखराम खुद पहले खत्म हो गए, फिर मुकदमा अपने आप खत्म हो गया।
VK NEWS, राष्ट्र के नाम।